नमस्कार। पहले की क्लास में हम मूल्यांकन के बारे में जान चुके हैं कि मूल्यांकन क्या होता है, उसके क्या लक्ष्य हैं, उसके उद्देश्य कौन से हैं और उसके चरण क्या क्या हैं। तो आज हम मूल्यांकन टॉपिक को ही आगे बढ़ाते हुए मूल्यांकन के कुछ जो प्रकार हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं। जैसे जो ग्रामीण विकास हेतु का प्रसार कार्यक्रमों का आयोजन शुरू से होता रहा है और इन कार्यक्रमों का मूल्यांकन भी एक निरंतर चलती रहने वाली प्रक्रिया है। क्योंकि हम बात कर रहे हैं मूल्यांकन के प्रकार की तो जो मूल्यांकन है वो अलग अलग प्रकार का है। तो जैसे दैनिक मूल्यांकन तो दैनिक मूल्यांकन जो हम रोज़मर्रा के प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन जो कार्य करते हैं, उन कार्यों का करना, होना और होने पर उनकी क्या प्रतिक्रिया होती है का मूल्यांकन किया जाता है। जो मूल्यांकन है वह हमारी परंपराओं, धार्मिक विश्वासों, रुचि, टीवी प्रोग्राम्स, फ़िल्मों आदि से प्रभावित होते हैं। के मूल्यांकन दिन भर में कई बार करते हैं, जिसका कोई ख़ास मान, मापदंड नहीं होता है। ये व्यक्तिगत भी होते हैं। इसी तरह से सेल्फ चेकिंग इवैल्यूएशन या आत्म मूल्यांकन भी मूल्यांकन का ही प्रकार है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति के कार्य करने का अपना अपना एक तरीका होता है अपना अपना एक ढंग होता है और प्रत्येक व्यक्ति अपने आप को यह मानता है कि जो वह कर रहा है वह सही है। किंतु अपना जो इंडिविजुअल का जो इवैल्यूएशन है, व्यक्ति का अपना मूल्यांकन है, उस पर जो सिद्धांत हैं मूल्यांकन के, वो लागू होने चाहिए, व्यक्ति अपने आप लागू करे और अपने आप के कार्यों के विषय में सोचे कि वह मन स्थिति उसकी और दूसरों के साथ वह कैसे पेश आता है, इस पर मनन करे और यही मनन करना ही उसका आत्म मूल्यांकन कहलाता है। आत्म मूल्यांकन व्यक्ति को अपने आप पर नियंत्रण रखना और अनुशासन रखना सिखाता है। इसी तरह से अपनी कार्यशैली का मूल्यांकन भी व्यक्ति द्वारा किया जाना चाहिए। आत्म मूल्यांकन करने के बाद कोई भी व्यक्ति पूरी योजना बनाकर कार्य करता है। प्रसार संबंधी जो अध्ययन है वो भी किया जाना चाहिए। प्रसार कार्य संबंधी अध्ययनों का आधार वैज्ञानिक और व्यवस्थित होता है। इसमें दो प्रकार के मूल्यांकन किए जाते हैं, एक तो कार्यक्रम संचालन के क्रम में और दूसरा कार्य के पूर्ण होने पर किया जाता है।
कार्यक्रम अंतर्गत मूल्यांकन और कार्यक्रम क्रमोत्तर मूल्यांकन इसे कहा जाता है। प्रथम प्रकार का जो मूल्यांकन है, उसमें कार्यक्रम के दौरान देखरेख की जाती है और बीच में यदि कोई गलती होती है तो उसमें सुधार लाया जाता है। इस तरह का जो मूल्यांकन है, उसमें ध्यान रखा जाता है कि कार्यक्रम की प्रगति, उद्देश्य प्राप्ति की दिशा में हो रही है या नहीं। दूसरे प्रकार का जो मूल्यांकन है, में कार्यक्रम की समाप्ति पर उद्देश्यों की पूर्ति हुई, उसके क्या प्रभाव हुए, इस बात पर ध्यान देकर पूरे कार्य की की समीक्षा की जाती है। विकासात्मक एवं समाहारिक मूल्यांकन भी मूल्यांकन का ही प्रकार है। कार्यक्रम के विकास काल में इसका एक रूप होता है। इसके संपादन या पूर्ण होने के क्रम में कुछ न कुछ कठिनाइयाँ आती रहती है, जिसका निरा, निराकरण या निवारण भी साथ साथ किया जाता है। विकासकालिक मूल्यांकन कार्यक्रम संचालन की निरंतरता बनाए रखता है। कार्यक्रम की समाप्ति पर समाहारिक मूल्यांकन किया जाता है, जिससे आगे होने वाले कार्यक्रमों के नियोजन में सहायता मिलती है। इसी तरह से साइंटिफिक इवैल्यूएशन भी होता है, यानी कि वैज्ञानिक मूल्यांकन, जो कि कार्यक्रम के औचित्य एवं उसके प्रभावों के संबंधों का मूल्यांकन करना बताता है। इसी के परिणाम स्वरूप मूल्यांकन तथ्यपूर्ण विश्लेषण वाला विश्वसनीय, उद्देश्यपूर्ण एवं निष्पक्ष होता है। अब हम बात कर रहे हैं मूल्यांकन की उपयोगिता। तो जो मूल्यांकन है वह भविष्य में बनाई जाने वाली योजनाओं के लिए होता है। कार्यक्रम के दौरान मूल्यांकन करते रहने से त्रुटियों का तत्काल सुधार किया जा सकता है और इस तरह से करने से संसाधनों की बर्बादी भी नहीं होती है। मूल्यांकन भविष्य में बनाई जाने वाली योजनाओं के लिए एक ठोस आधार देता है। कार्यक्रम की समाप्ति पर यह विचार किया जाता है कि कार्यक्रम में क्या कमी रह गई और इसे बढ़ाया जाए या नहीं। ग्रामीण विकास हेतु अनेक सरकारी, गैर सरकारी, स्वयंसेवी संस्थाएँ फंड उपलब्ध कराती हैं। उनके द्वारा दी गई राशि का प्रयोग सही कार्यों के लिए किया जा रहा है या नहीं, यह जानना उनका अधिकार है। इसीलिए मूल्यांकन रिपोर्ट तैयार की जाती है और इसकी जानकारी मूल्यांकन रिपोर्ट से ही प्राप्त हो पाती है। इसी कारण से समाहारिक जो मूल्यांकन है उसको करना अनिवार्य हो जाता है। सूचनाओं एवं जानकारियों को उपलब्ध कराने में मूल्यांकन का एक महत्वपूर्ण योगदान रहता है। प्रसार कार्यक्रमों के सफल संचालन का उत्तरदायित्व प्रसार कार्यकर्ता या कार्यक्रम संयोजक पर होता है। इससे मूल्यांकन द्वारा इन्हें आत्ममंथन करने का अवसर मिलता है और कार्यक्रम की सफलता, असफलता के कारणों को जान पाते हैं तथा कार्य पद्धति में सुधार भी ला पाते हैं।
प्रभावपूर्ण मूल्यांकन की क्या कसौटी है? तो इसको निम्न आधारों पर ज्ञात किया जा सकता है, जैसे उद्देश्यों की स्पष्ट व्याख्या, मापन के निमित्त व्यवहृत साधनों की वैधता, विषय निष्ठता, परिवर्तन की प्रत्यक्ष प्रामाणिकता, मूल्यांकन के संसाधनों की सीमाबद्धता। इसके अतिरिक्त जो मूल्यांकन है, उसके कई लाभ भी हैं, जैसे मूल्यांकन से मिले परिणामों से कार्यक्रम के उद्देश्य स्पष्ट होते हैं। मूल्यांकन से भविष्य की योजनाओं को मज़बूत आधार मिलता है। मूल्यांकन से किसी कार्यक्रम की सफलता या असफलता और उसकी कमियाँ स्पष्ट होती हैं और कार्यक्रम सही संचालित हो पाता है। मूल्यांकन द्वारा प्राप्त सकारात्मक परिणाम से लोगों के मन में कार्यक्रम एवं प्रसार कार्यकर्ता के प्रति विश्वास पैदा होता है और लोगों में आए परिवर्तन के स्पष्टीकरण, नई कार्य प्रणालियों का प्रयोग, कार्य पद्धतियों में गुणवत्ता का ज्ञान सभी मूल्यांकन पर ही निर्भर करता है। मूल्यांकन कार्यक्रम की प्रगति एवं प्रभावशीलता को प्रदर्शित करता है। कार्यक्रम से प्राप्त उपलब्धियाँ लोगों में आनंद की भावना तथा आत्मविश्वास उत्पन्न करती है। मूल्यांकन द्वारा लोगों में अपनी कार्यविधि में सुधार कर काम और कार्य के प्रति विश्वास उत्पन्न होता है। इसी तरह से जो मूल्यांकन है, उसमें कई अशुद्धियाँ भी रह जाती हैं और समस्याएँ भी आती हैं, जैसे हमारे व्यवहार नित नए कार्यों, स्थितियों या कारकों के प्रभाव में बदलते रहते हैं। कार्य दक्षता, कार्य निष्पादन की शैली एवं जानकारियों में भी परिवर्तन आता रहता है। नई घटनाओं और परिस्थितियों के कारण व्यवहारों में जो परिवर्तन आता है, उनके कारण इनकी माप में समस्याएँ और अशुद्धियाँ आ जाती हैं। इसी तरह से मानव व्यवहार का अध्ययन करने के लिए अनेक मापन साधनों जैसे कि प्रश्नावली विधि या अनुसूची, स्कोर आदि का निर्माण किया जाता है, जिससे मानवीय गलतियाँ या चूक हो सकती हैं। व्यक्ति के व्यवहार एवं उसमें आने वाले परिवर्तनों की माप करना सरल नहीं होता है। कोई एक व्यक्ति जिसे प्रतिदर्श या सैंपल के रूप में माना जाता है, वह कभी भी किसी समुदाय का प्रतिनिधि नहीं माना जा सकता। इसी कारण परिणाम अशुद्ध होना स्वाभाविक है। प्रश्नावली विधि से आंकड़े एकत्र करने में यदि उत्तरदाता सही जानकारी नहीं दे तो परिणाम अशुद्ध होंगे। आंकड़े एकत्र करने के दौरान आने वाली दिक्कतें तथा उत्तरदाता के पास समय की कमी, बातचीत की इच्छा नहीं होना आदि भी परिणाम को प्रभावित करते हैं।
जो क्वांटिफिकेशन मेथड है या परिमाणात्मक मापन है, इस हेतु किसी वस्तु की कितनी विशेषताएँ हैं, इसका मापन या ग्रहण कर लिया जाता है। यह संख्या वस्तु के गुणों को प्रदर्शित करती है, जिन्हें संख्यात्मक सूचकांकों के क्रम में प्रस्तुत करने पर त्रुटियाँ आने का पूरा संदेशा रहता है। व्यवहार संबंधी जो आंकड़े हैं, उनको एकत्र करना अत्यंत मुश्किल कार्य है। प्रसार कार्यकर्ता ग्रामीण समाज के बीच कार्य करता है, जहाँ कई प्रकार की परेशानियों का उसे सामना भी करना पड़ता है और मूल्यांकन विभिन्न कारकों से प्रभावित होता है। किंतु यह अत्यंत अनिवार्य चरण है जो कार्यक्रम का विश्लेषण करता है। यह कार्यक्रम की ज़रूरत को प्रदर्शित करने के साथ साथ त्रुटियों एवं व्यवधानों को दूर करने में भी अहम भूमिका निभाता है। तो बच्चों, अभी हमने मूल्यांकन के लाभ, मूल्यांकन की उपयोगिता, प्रभावपूर्ण मूल्यांकन की कसौटी और साथ में मूल्यांकन में अशुद्धियाँ एवं समस्याएँ क्या आती हैं के बारे में जाना। धन्यवाद।